नमस्कार, आप देख रहे हैं Cnews Bharat और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। कॉन्फिडेंस जितना अच्छा, ओवर कॉन्फिडेंस उतना ही बुरा होता है। चाहे जिंदगी हो या फिर राजनीति, इसका खामियाजा तो भुगतना ही पड़ता है। यही हुआ हरियाणा में कांग्रेस के साथ। हरियाणा में कांग्रेस की करारी शिकस्त हुई। हरियाणा तो कांग्रेस के हाथों से चला ही गया है, साथ ही यूपी भी चला गया है। जी हां, वही यूपी जहां जल्द विधानसभा के उपचुनाव होने जा रहे हैं। हरियाणा का चुनाव यूपी में दो लड़कों की जोड़ी को कमजोर कर गया है। बताया जा रहा है कि यूपी के उपचुनावों में सपा कांग्रेस को सिर्फ एक सीट देने पर विचार कर रही है, यानी कि अखिलेश यादव और राहुल गांधी की तनातनी हो सकती है। यही वजह है कि कांग्रेस से गठबंधन फाइनल किए बगैर ही सपा ने अपने प्रत्याशी भी घोषित कर दिए हैं। सपा ने करहल सीट से तेज प्रताप यादव को अपना उम्मीदवार बना दिया है। देखिए ये रिपोर्ट और जानिए कैसे हरियाणा की हार यूपी में सपा और कांग्रेस के गठबंधन की धज्जियां उड़ाएगी। हरियाणा में सरकार बनने के सपने सजो रही कांग्रेस के हाथ से राज्य फिसल चुका है। राजनीतिक जानकारों के मुताबिक हरियाणा के चुनाव परिणाम का असर यूपी में भी देखने को मिलेगा, यानी कांग्रेस के लिए अब यूपी में उपचुनाव की सीटों को लेकर सपा से तोल मोल करना इतना आसान नहीं रह जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स का कहना है कि सपा 10 सीटों में से कांग्रेस को सिर्फ एक सीट दे सकती है। यूपी में सपा ने कांग्रेस को झटका देना शुरू भी कर दिया है। बगैर गठबंधन फाइनल किए सपा ने करहल सीट से अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है। इतना ही नहीं, मंगलवार को जब पूरा देश हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजों में व्यस्त था, सपा ने करहल उपचुनाव के लिए अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया। वहीं छह उम्मीदवारों की आज जो नई सूची आई है उसमें परिवारवाद को तवज्जो भी दे दी गई है। अखिलेश ने अपने परिवार के तेज प्रताप को करहल से उम्मीदवार बनाया है। फैजाबाद यानी कि अयोध्या के सांसद अवधेश प्रसाद के बेटे अजीत को मिल्कीपुर से टिकट दिया गया है। सीसामऊ सीट से इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम को सिंबल दिया गया है। लालजी वर्मा परिवार की शोभावती को कटेहरी से उम्मीदवार बनाया गया है। इसी तरह फूलपुर से चुनाव लड़ चुके मुस्तफा सिद्दीकी को फिर से टिकट दिया गया है। सपा ने मीरापुर, कुंदरकी, गाजियाबाद सदर और अलीगढ़ की खैर सीट पर उम्मीदवारों के नाम फिलहाल होल्ड कर दिए हैं। दरअसल हरियाणा में सीट बंटवारे को लेकर फंसे पेच के बाद से ही यूपी में गठबंधन की स्थिति काफी नाजुक बताई जा रही है। लोकसभा चुनाव में आए अच्छे नतीजों के बाद सपा ने उपचुनाव में कांग्रेस के साथ गठबंधन आगे बढ़ाने पर रजामंदी देते हुए हरियाणा और महाराष्ट्र में सीटें मांगी थी। सूत्र बताते हैं कि कांग्रेस यूपी में 3 से 4 सीटें चाहती थी, जबकि सपा की नजरें हरियाणा की 6 सीटों पर थी। हालांकि हरियाणा को लेकर बातचीत कामयाबी की दिशा में नहीं बढ़ सकी।
सपा मुखिया अखिलेश यादव ने खुद को हरियाणा चुनाव से अलग कर लिया, जिसके बाद यूपी में भी सीट बंटवारे की बातचीत बंद हो गई। माना जा रहा है कि हरियाणा में कांग्रेस को अगर अपेक्षित परिणाम मिल जाता तो यूपी में सपा से बातचीत फिर शुरू हो सकती थी। महाराष्ट्र में सपा को भागीदारी भी नहीं मिल सकती है, लेकिन जिस तरीके से हरियाणा में परिणाम आए उसके बाद कांग्रेस के लिए आसान नहीं होगा कि वो चार सीटें देने के लिए सपा को सहमत कर पाए। इसका असर ये हो सकता है कि सपा और कांग्रेस दोनों ही उपचुनाव में अकेले ही मैदान में उतरे। यानी कि देखा जाए तो हरियाणा चुनाव की घोषणा के बाद से ही कांग्रेस इस बात को लेकर आश्वस्त हो गई थी कि प्रदेश में उसका 10 सालों से चल रहा राजनीतिक वनवास समाप्त हो जाएगा। कांग्रेस के नेता इसको लेकर तमाम तरीके के दावे भी कर रहे थे, लेकिन जब नतीजे आए तो ऐसा हुआ ही नहीं। बीजेपी ने बड़े अंतर से जीत दर्ज की है। वहीं सपा के रणनीतिकार अब मानने लगे हैं कि यूपी में कांग्रेस का विस्तार उसके बिना संभव नहीं है। बीजेपी के वोट बैंक में कांग्रेस सेंध नहीं लगा सकती, लेकिन अगर गठबंधन होता तो कांग्रेस को इसका फायदा जरूर मिलेगा और सपा द्वारा छोड़ी गई सीटों पर कांग्रेस जीत दर्ज कर सकती है। कांग्रेस ने uttar pradesh में गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा था। अगर आंकड़ों पर नजर डालें तो औसत से ज्यादा वोटों के अंतर कांग्रेस उम्मीदवारों ने अपनी सीट पर दर्ज करे थे, जबकि सपा के उम्मीदवार कुछ सीटों पर काफी कम मार्जिन के अंतर से जीते थे। ऐसे में देखा जाए तो सपा का वोट कांग्रेस के साथ शिफ्ट हो गया, लेकिन सपा के साथ कांग्रेस का वोट शिफ्ट नहीं हुआ। ऐसे में अब सपा सोच समझ कर ही कदम उठाएगी। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.